Everyone, once again welcome to our channel Vidya's Masti ki Pathshala. तो गाइस, अभी हम लोग इस लेक्चर में क्या शुरू करने वाले हैं? इस लेक्चर में हम लोग Practice Set 2.1 देखेंगे, ठीक है। इससे पहले हमारे दो लेक्चर हो चुके हैं। कितने? दो। एक में हम लोगों ने बेसिक इन्फॉर्मेशन पढ़ा, एक में हम लोगों ने Solved Problem देखे। दोनों देखना ज़रूरी था। अगर आप लोगों ने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखेंगे तो आपके प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप लोग सबसे पहले जाके वो देखेंगे, क्योंकि डायरेक्ट कभी भी हम लोग अगर डायरेक्ट पढ़ने जाएंगे तो नहीं समझ में आएगा। सबसे पहले हमें हमारा बेसिक क्लियर होना चाहिए, ओके। तो देखो, इस Practice Set 2.1 में आपके कितने क्वेश्चन है टोटल? 10 क्वेश्चन है। लेकिन हम लोग ये 10 क्वेश्चंस एक ही लेक्चर में नहीं लेंगे, वो काफ़ी बड़ा लंबा वाला वीडियो बन जाएगा, इसीलिए तो आपका ये जो 10 और 9 क्वेश्चन है ये आपका थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है। तो हम लोग क्या करेंगे, लगभग 6 क्वेश्चन तक हम लोग इस लेक्चर में ले लेंगे। 6, 5 या और 6 यहाँ तक हम लोग क्या करेंगे इस लेक्चर में लेंगे। बाकी के टॉपिक जो है वो हम मतलब 7, 8, 9, 10 ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ओके। तो अभी क्या करेंगे, सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, आइडेंटिफाई एंड विथ रीजन, मतलब हमें रीजन भी देना है, विच इज Pythagorean Triplet. हम लोगों ने PythagorasTheorem पढ़ा था बच्चों, क्या था, अगर हमारी हाइपोटेनियस का स्क्वायर is equals to बचे हुए दो साइड का स्क्वायर का प्लस, ये पता है। वैसे ही Pythagorean Triplet क्या था, बड़े नंबर का स्क्वायर is equal to दो बचे हुए छोटे नंबर का स्क्वायर का सम, बराबर है, इतना समझ गए। तो देखो यहाँ पर जो आपका फर्स्ट नंबर है, ओके, यहाँ पर जो फर्स्ट है वो हमें Pythagorean Triplet है या नहीं ये देखना है, बराबर है, वो चेक करना है। तो चलो चेक करते हैं। जैसे फर्स्ट है 3 5 4, बराबर है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसको इसमें बड़े वाली बाय Pythagorean Triplet ऐसे लिखेंगे, ठीक है, या आप लोग ऐसे भी लिख सकते हो। इसमें बड़ा नंबर कौन सा है, 5, तो 5 का स्क्वायर is equals to 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर, ठीक है, ओके। Then, then क्या है, 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 25 is equals to 4 का स्क्वायर 16 प्लस 3 का square 9 is equals to 25 is equals to 16 plus 9 25। So therefore क्या दिखा आप लोगों को, आर एच एस या सॉरी एल एच एस। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे L H S is equals to R H S, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, हमारा एक लास्ट स्टेटमेंट होगा। तो हम लोग इसके बाद लिखेंगे by converse of Pythagorean Triplet, यहाँ पर लिखेंगे उसके बाद, हाँ उसके बाद कंटिन्यू करना है हमें बाय कन्वर्स of Pythagorean triplet, by Pythagorean triplet it is Pythagorean या पाइथागोरन, पाइथा, यहाँ पर हम लोग क्या देख सकते हैं, हमें Pythagorean Triplet बताना है। तो पाइथागोरियन, Pythagorean Triplet, ओके, समझ गए हम लोग। तो ये फर्स्ट हो गया। वैसे हम लोग सेकंड देखेंगे, third, fourth, fifth and six, ऐसे करके धीरे धीरे हम लोग कवर करेंगे। अभी सेकंड देखते हैं बच्चों। सेकंड देखो, सेकंड जो है वो फोर नाइन ट्वेल्व है। आप लोग अपने किताब में देखो, मेरे सामने भी मेरी किताब है इसलिए मैं बता पा रही हूँ। फोर नाइन ट्वेल्व बराबर है। तो यहाँ पर बड़ी नंबर कौन सा है, बड़े नंबर का स्क्वायर मतलब ट्वेल्व का स्क्वायर इज इक्वल्स टू नाइन का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर। ओके, ट्वेल्व का स्क्वायर कितना होता है, one forty four is equals to nine का स्क्वायर एटी वन प्लस ये फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ये तो वन फोर फोर हो जाएगा इज इक्वल्स टू वन। इनका एडिशन करते हैं क्या मिलेगा, six plus one seven and eight plus one nine. तो हमें left hand side is equals to right hand side मिली क्या, नहीं मिली बच्चों, बराबर है। तो हम क्या करेंगे, इसको नॉट इक्वल कर देंगे। क्या करेंगे बच्चों, नॉट इक्वल, बराबर है। तो यहाँ पर आगे क्या लिखेंगे, L H S, L H S, L H S is not equals to R H S, therefore, therefore by converse, converse of Pythagorean triplet it is not Pythagorean triplet. Okay, तो ये यहाँ पर हमारा क्या हो गया बच्चों, ख़त्म हो गया ये आपका सेकंड नंबर का। अभी देखो थर्ड नंबर का क्या है, फाइव ट्वेल्व थर्टीन। क्या है बच्चों, फाइव ट्वेल्व थर्टीन। यहाँ पर मैं थर्ड नंबर का ले रही हूँ, फाइव ट्वेल्व थर्टीन, ठीक है। तो इसमें देखो बड़ा नंबर कौन सा है, थर्टीन। तो मैं क्या करूँगी, थर्टीन का स्क्वायर इज इक्वल टू बचे हुए दो साइड्स का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर। थर्टीन का square one sixty nine is equal to twelve का square one forty four plus five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। अभी देखो लेफ्ट हैंड साइड तो वैसे ही रहेगी, क्या रहेगी, one sixty nine Is equals to, ये देखो राइट हैंड साइड क्या होगी, फोर प्लस, हम लोग इनका अगर एडिशन करें तो लास्ट वाला देखो नाइन एंड ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन, तो यहाँ पर भी ये वन सिक्सटी नाइन मिलेगा, बराबर है। तो अभी हमें क्या मिल गई, L H S, L H S is equals to R H S, बराबर है। L H S is equals to R H S, therefore, therefore it is, नहीं यहाँ पर हम लोग लिखेंगे बाय Pythagorean Triplet. हर, हर आप लोग हर एक प्रॉब्लम में वही सेंटेंस डालना, Pythagorean Triplet बाय कन्वर्स लिखना है यहाँ पर, converse of Pythagorean triplet it is Pythagorean triplet. Alright, तो ये हो जाएगा आपका थर्ड क्वेश्चन। हम इसको इसलिए फास्ट ले रहे हैं, अगर इसी में टाइम चला जाएगा तो बाकी के क्वेश्चन बच जाएंगे हमारे, इसलिए ठीक है। फोर देखो, twenty four seventy seventy four, इसमें बड़ा कौन सा है, सेवेंटी फोर नंबर है, ठीक है। तो ट्वेंटी फोर के एडिशन करेंगे हम लोग सेवेंटी के स्क्वायर के साथ। तो देखो कैसे करेंगे, ये हमारा फोर्थ रहेगा, कौन सा है ये हमारा फोर्थ नंबर का, twenty four seventy seventy four, okay. तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, सेवेंटी फोर का स्क्वायर is equals to seventy का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी फोर का स्क्वायर। तो सेवेंटी, आप लोग अपने बुक में सेवेंटी फोर का स्क्वायर निकाल के देखेंगे, अभी मुझको पता है इसलिए मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ five four seven six, okay, plus seventy का स्क्वायर होता है four nine zero zero plus twenty four का स्क्वायर होता है फाइव सेवेंटी सिक्स। अभी ये स्क्वायर फास्टेस्ट तरीके से हम लोग कैसे निकालेंगे, ये मैं अगर कभी मुझे टाइम मिला तो मैं आपको एक स्पेशल लेक्चर में वैदिक maths पढ़ाऊंगी, जहाँ पर मुझको कुछ वैदिक maths की ट्रिक पता है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी, ठीक है। तो वो हम लोग बाद में देखेंगे। अभी देखो फाइव फोर सेवन सिक्स को तो वैसे ही रखेंगे, इज इक्वल्स टू, अगर इनके एडिशन किए तो zero plus six six, zero plus seven seven, nine plus five four, यहाँ पर वन और ये आ जाएगा फाइव। तो देखो यहाँ पर भी हमें मिल गया L H S is equals to R H S, okay, यहाँ पर हमें ये मिल जाएगा, ठीक है। तो फिर यहाँ पर फिर से लिखेंगे by converse of Pythagorean triplet it is Pythagorean triplet.
ओके, तो ये हो गया फोर्थ नंबर का। फिफ्थ नंबर का देखिए अभी, देखो फिफ्थ नंबर का क्या है आपका, फिफ्थ नंबर का है ten twenty four twenty seven. तो ये आप लोग अपने बुक में देखो question number ten twenty four twenty seven, अपनी किताब अपने साथ लेके बैठा करो। ओके, ट्वेंटी सेवन का whole square is equals to twenty four का होल स्क्वायर प्लस टेन का होल स्क्वायर। ओके, तो ट्वेंटी सेवन का होल स्क्वायर कितना होता है, ट्वेंटी ट्वेंटी सेवन का होल स्क्वायर सेवन ट्वेंटी नाइन होता है, is equals to twenty four का whole square five five seventy six होता है, प्लस टेन का होल स्क्वायर हंड्रेड हो जाएगा। फिर इधर क्या होगा सेवन ट्वेंटी नाइन और इधर हंड्रेड ऐड किया तो सिक्स सेवेंटी सिक्स। अब ये इक्वल हुआ क्या बच्चों, ये इक्वल नहीं हुआ तो नॉट इक्वल्स। सो देयरफॉर यहाँ पर भी आप लोग लिख सकते हो ऐसा, और इज इक्वल्स टू यहाँ पर तो लिखा ही है हम लोगों ने इक्वल्स टू, यहाँ पर नहीं है तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे L H S is not equals to R H S. So therefore by converse, converse of Pythagorean triplet it is Pythagorean triplet. ठीक है, इतना ठीक है। तो अभी हम लोग सिक्स नंबर का देखेंगे, कौन सा, सिक्स नंबर का, जो आपका फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन का लास्ट लास्ट क्वेश्चन होगा। देखो सिक्स नंबर का क्वेश्चन क्या है आपका, eleven sixty sixty one, eleven sixty sixty one. इसमें बड़ा कौन सा नंबर है बच्चों, सिक्सटी वन। तो हम लोग क्या करेंगे, सिक्सटी वन का whole square is equals to sixty का स्क्वायर प्लस इलेवन का स्क्वायर। ओके, तो सिक्सटी वन का स्क्वायर कितना होता है, सिक्सटी वन का स्क्वायर होता है three seven two one is equals to sixty का स्क्वायर कितना होता है three six zero zero plus eleven का स्क्वायर होता है वन ट्वेंटी वन। अभी इसको तो हम लोग वैसे ही रखेंगे, इज इक्वल्स टू इनका एडिशन करके देख लो थ्री सेवन टू वन हो जाएगा। So therefore L H S is equals to R H S बराबर है L H S is equals to R S. Therefore by converse of Pythagorean triplet it is Pythagorean triplet. Alright, तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हो जाता है ख़त्म। ठीक है, हम लोगों ने टोटल कितने देखे फर्स्ट क्वेश्चन में, सिक्स क्वेश्चन देखे। अभी हमारा कौन सा क्वेश्चन बाकी है, सेकंड क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। सेकंड क्वेश्चन में देखो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा क्या बोला है उन्होंने, एक ट्रायंगल दिया है, वहाँ पर एक साइड निकालनी है। ओके, तो यहाँ तक हम लोग कहाँ तक पहुँच गए, यहाँ तक पहुँच गए। अभी ये देखेंगे हमारा सेकंड नंबर का क्वेश्चन क्या बोला है, इन द फिगर, जस्ट रुक जाए, यहाँ पर एक और डायग्राम आ गई गलती से, तो इसको हम लोग हटा देते हैं।
हाँ तो यहाँ पर क्या बोला है, in triangle M N P angle N जो है वो 90 है और सेगमेंट एन क्यू वो परपेंडिकुलर है आपकी एम पी को। एम पी कितना दिया है आपको, इसका एक और छोटा सा साइड साइज कर लेते हैं। हाँ तो यहाँ पर एम क्यू, एम क्यू कौन सी है, ये वाली है, तो ये 9 दिया है। उसके बाद क्यू पी कौन सा है, ये 4 दिया है। आपको निकालना क्या है, एन क्यू निकालना है, बराबर है। तो इसके लिए हम लोगों ने एक थ्योरम पढ़ा था, बराबर है, जो कि आप लोगों ने बेसिक इन्फॉर्मेशन में भी पढ़ा था और उससे रिलेटेड हम लोगों ने Solved Problem में कुछ क्वेश्चन भी किया था। सबसे पहले आप लोग क्या लिखेंगे, सबसे पहले आप गिवन वगैरह लिख लेना, जैसे N Q is equals to सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन मार्क दे देंगे। उसके बाद हमें जो गिवन है वो लिख लेना, M N P is equals to ninety degree, okay. उसके बाद हम लोग लिखेंगे यहाँ पर एम क्यू, एम क्यू लिखेंगे, जस्ट मिनट, इसको हम लोग हटा देते हैं। हाँ, यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, M Q is equals to nine और उसके बाद Q P is equals to four, okay. तो ये हमें पता है। इसके बाद हम लोग लिखेंगे इन ट्रायंगल, यहाँ से हम लोग आंसर स्टार्ट करेंगे। In triangle M N P, M N P angle M N P is equals to ninety degree और उसके तुरंत नीचे लिखेंगे seg N Q is perpendicular to seg M P. अब इसके हिसाब से हम लोग लिख, लिख सकते हैं by theorem of, theorem of geometric mean. ये पढ़ाया था मैंने geometric मीन का थ्योरम। geometric मीन ये क्या होता है, जो आपकी सेगमेंट, जो आपकी सेगमेंट हमारी परपेंडिकुलर होती है हाइपोटेनस को, उसका स्क्वायर इज इक्वल्स टू जो जिस पार्ट में हम लोग हाइपोटेनस को जिस दो पार्ट में डिवाइड करते हैं उनका मल्टीप्लिकेशन, ओके, ये होता है। तो चलो इसको पहले लिखते हैं। क्या करेंगे यहाँ पर, by geometric mean N Q, N Q Q आप लोग अपने, अगर मेरे साथ लिख रहे होगे तो एन क्यू देखो, एन क्यू आपका परपेंडिकुलर है और जो हाइपोटेनस है वो एम क्यू और क्यू पी में डिवाइड होती है, तो उनका स्क्वायर देखो यहाँ पर एन क्यू का मतलब जो परपेंडिकुलर है उसका स्क्वायर इज इक्वल्स टू दो पार्ट में डिवाइड होने वाली होने वाले जो आपकी लाइन है उनका मल्टीप्लिकेशन। फिर यहाँ पर हमें एन क्यू ही निकालना है तो हम लोग एन क्यू को वैसे ही रखेंगे, एन क्यू का स्क्वायर। एम क्यू आपको दिया है बच्चों, एम क्यू दिया है नाइन और क्यू पी हमें दिया है फोर, तो यहाँ पर नाइन क्रॉस फोर आ जाएगा, ओके। तो एन क्यू निकालना है तो उसका square is equals to nine four ज़ा थर्टी सिक्स होता है, लेकिन हमें सिर्फ एन क्यू की वैल्यू चाहिए। यहाँ पर हम लोगों ने किसका निकाला, एन क्यू का स्क्वायर निकाला है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे taking square root on both side. Okay, taking square root on both side, so N Q का square is equals to 36। Okay, तो यहाँ पर ये स्क्वायर स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, तो बचा क्या, यहाँ पर एन क्यू और 36 का क्या होता है, 36 किसका स्क्वायर रूट, स्क्वायर रूट है, 6 का स्क्वायर रूट है, बराबर है। तो 6 हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये है हमारा आंसर ऑफ एन क्यू। तो आप लोग लास्ट में लाइन भी लिख सकते हो, यहाँ पर लिखने की तो वैसे ज़रूरत है नहीं। तो एन क्यू की वैल्यू मिल गई हमें। ओके, अभी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। देखो थर्ड क्वेश्चन में ये जो आपको ऊपर वाला दिख रहा है ना बच्चों, ये ऊपर वाला 2.7 ये गलती से आ गया है। ओके, ये तो गलती से आ गया है, इसको हमने थोड़ा सा कलर कर देते हैं। हाँ, अभी देखो जो आपके साइड में एक फिगर दिया है क्वेश्चन नंबर 3 के लिए है, उसमें Q P R, Q P R कहाँ पर है, क्यू पी आर ये जो एंगल है यहाँ पर, तो ये पी क्या है, 90 डिग्री है, और ये जो पी एम है वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो किस पर बाइसेक्टर है, इस पर। इसमें हमें क्या दिया है, इसमें हमें पी एम दिखाया है। पी एम कौन सा है, 10 दिया है, क्यू एम ये 8 दिया है, बराबर है, और क्यू आर, क्यू आर कहाँ पर है, ये पूरा, ये पूरा हमें फाइंड करना है। तो क्या कर सकते हैं हम लोग पूरा फाइंड करने के लिए, ये आधा दिया है, ये आधा निकालेंगे तो इन दोनों का अगर एडिशन कर लेंगे तो ये पूरा मिल जाएगा। सबसे पहले ज़रूरी क्या है, ये आधा निकालना। कैसे निकाल सकते हैं, यहाँ पर हमें परपेंडिकुलर भी दिया है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये परपेंडिकुलर का स्क्वायर इज इक्वल्स टू इन दोनों का multiplication by the, uh, TheoremOfGeometricMean, बराबर है। geometric मीन का थ्योरम लगा सकते हैं। तो चलो देखते हैं कैसे लिखेंगे, स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, क्या करेंगे देखते हैं। सबसे पहले तो हमें निकालना क्या है, क्यू आर, जो कि आपका क्या है बच्चों, ये आपका फाइंड करना है। ओके, ये आपका क्वेश्चन मार्क है। उसके बाद हम लोग क्या लिख सकते हैं, क्यू पी आर, ये क्या है, 90 डिग्री है, ये लिखेंगे सबसे पहले। उसके बाद यहाँ पर लिख देंगे seg P M is perpendicular to seg Q R. उसके बाद हम लोग लिखेंगे पी एम जो दस टेन दिया है आपको, और क्यू एम जो आपको 8 दिया है। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ट्रायंगल का नाम लिख लेंगे। सो इन ट्रायंगल क्यू, यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं, आ, कौन सा ट्रायंगल है हमारा, क्यू पी आर, बराबर है, कौन सा है, Q P R, Q P R, क्योंकि हम लोगों ने उसको बीच में लिया है। कॉमा यहाँ पर लिख ले, लिख लेंगे seg P M perpendicular to seg Q R, बराबर है। So therefore by Theorem of geometric mean, mean by geometric theorem of geometric mean हम लोग क्या करेंगे, पी एम जो स्ट्रेट है उसका स्क्वायर बराबर है पी एम का whole square is equals to P M है ये, हाँ पी एम का whole square is equals to क्या होता है, हाइपोटेनस जिस पार्ट में डिवाइड होते हैं उनका मल्टीप्लिकेशन, मतलब Q M into M R, okay. लेकिन पी एम हमें दिया है और क्यू एम हमें दिया है, तो हम लोग क्या करेंगे, पी एम, पी एम क्या दिया है हमें, जस्ट अ मिनट, पी एम क्या दिया है हमें, टेन दिया है, तो हम लोग क्या करेंगे, टेन का स्क्वायर करेंगे इज इक्वल्स टू, ओके। और यहाँ पर क्यू एम की वैल्यू दिया है तो एट, एट लिखेंगे, eight multiplied by M R बराबर है, यही बचा था M R. Just one minute, ये क्या हो गया, हाँ तो एम आर हम लोग लिखेंगे, तो यहाँ पर कित-, कितना आ जाएगा, हंड्रेड आ जाएगा, is equals to eight into M R, M R, okay. लेकिन मुझे एम आर चाहिए, एम आर तो निकालना है, तो एम आर हम लोग ऐसे लिखेंगे और हंड्रेड को डिवाइड करेंगे एट से। अगर हम लोगों ने हंड्रेड को डिवाइड किया एट से तो सबसे पहले क्या होगा, टू फोर ज़ा एट और टू फिफ्टी हंड्रेड बराबर है। उसके बाद, उसके बाद क्या होगा, ये देखो फिफ्टी बाय फोर आ गया, लेकिन हमारा, हमें पता है फिर यहाँ पर टू से डिवाइड हो जाएगा, टू फोर, टू टू ज़ा फोर और यहाँ पर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो अगर मैं अभी मेरा पास क्या आंसर आ गया, ट्वेंटी फाइव को डिवीजन हो गया टू से। अगर मैं ट्वेंटी फाइव को डिवीजन करती हूँ टू से तो यहाँ पर मुझे एम आर की वैल्यू कितनी मिल जाएँगी, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ठीक है। आप लोग करके देख सकते हो। तो एम आर की वैल्यू मुझे यहाँ पर मिल जाएगी ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो वैसे ही यहाँ पर मुझे चाहिए क्या, मुझे चाहिए क्यू आर। तो क्यू आर मुझे कैसे मिलेगा, Q M plus M R. Q R चाहिए मुझको, तो वो मुझे कैसे मिलेगा, Q M plus M R, okay. तो क्यू एम मुझे जो दिया है वो एट दिया है, प्लस एम आर मुझे कितना मिला, twenty twelve point five. So therefore Q R, Q R is equals to क्या मिलेगा, ट्वेंटी पॉइंट फाइव। तो ये आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये ऊपर वाला आपका एम आर निकल गया और उसके बाद क्यू आर निकल गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री खत्म। अभी क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, जहाँ पर बोला गया है कि यहाँ पर एक ट्रायंगल दिया है, यस आपको 90 डिग्री दिया है और यस आर जो है वो सिक्स डिग्री, सिक्स दिया है वैल्यू, और जो एंगल पी दिया है वो 30 डिग्री का दिया है। मतलब आप एक बात तो समझ सकते हो कि अगर एंगल यस ये 90 दिया है, ये पी जो है वो 30 दिया है, तो पूरे ट्रायंगल की टोटल कितनी रहती है, 180 रहती है। लेकिन यहाँ पर बराबर है 180 रहती है, यहाँ पर आर तो दिया नहीं, यस नाइन, यस क्या है 90 है, पी 30 है, तो इन दोनों को टोटल कर लो और उसकी इस साइड में माइनस कर लो, मतलब 180 से 120 चला गया तो कितना मिलेगा 60, मतलब आर वाला एंगल कितना है 60। तो यहाँ पर हमें इतना समझ आते ही ये ध्यान होना चाहिए कि यहाँ पर कौन सा ये हमारा थ्योरम लगेगा थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वाला। कौन सा लग सकता है प्रॉपर्टी? थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वाली। ये आपको फटाक से क्लिक होना चाहिए आपके दिमाग में, क्योंकि हम लोगों ने ये पढ़ा है। तो यहाँ पर स्टार्टिंग कैसे करेंगे, हमें आर पी, आर पी भी क्वेश्चन मार्क है और पी एस, ये दोनों हमें निकालना है। आर पी कहाँ पर है, ये आर पी और ये पी एस, ये हमें दोनों निकालना है। तो हम लोग क्या लगाएंगे, यहाँ पर मैंने कौन सी प्रॉपर्टी बोली, यहाँ पर बोला थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वाली। तो उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जो ट्रायंगल गिवन है वही लिखेंगे। ओके, तो यहाँ पर देखो, in triangle P S R, in triangle P S R angle P S R is equals to ninety degree and angle S P R is equals to thirty degree. This is given. Therefore angle S R P is equals to sixty degree. Okay, sum of measure of triangle, ये आप लोग रीज़न दे सकते हो। मतलब ये हम लोगों ने थर्टी सिक्सटी नाइन्टी कहाँ पर निकाला, sum of measure of triangle से निकाला। ठीक है, देयरफॉर कौन सी हम लोग प्रॉपर्टी लगाएंगे, बाय प्रॉपर्टी ऑफ थर्टी सिक्सटी नाइन्टी। ठीक है, बाय प्रॉपर्टी ऑफ थर्टी सिक्सटी नाइन्टी क्या होता है, अगर थर्टी के सामने वाली जो साइड है वो क्या होती है, वन बाय ये मतलब थर्टी के सामने वाली साइड कौन सी है, एस आर। तो एस आर क्या होती है, S R is equals to one upon two hypotenuse, वो क्या होती है, वन बाय टू हाइपोटेनियस होती है। और रूट हमारी सिक्सटी के सामने वाली root three by two hypotenuse होती है, बराबर है। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे by property side opposite to thirty degree, यहाँ पर हमारा फर्स्ट पॉइंट जो रहेगा वो रहेगा side opposite to thirty degree, angle भी लिख सकते हैं या थर्टी डिग्री भी लिख सकते हैं। क्या होता है, हाफ इंटू हाइपोटेनियस, बराबर है, ये आप लोग लिख लेना पूरा। तो इसके आगे क्या करेंगे, side opposite to thirty degree, thirty degree, thirty के सामने वाली कौन सी है, एस आर। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, एस आर, यहाँ पर हम लोग लिखेंगे S R is equals to one by two होता है हाइपोटेनियस के। तो हमारी हाइपोटेनियस कौन सी है, हाइपोटेनियस है हमारी पी आर। तो क्या होगा यहाँ पर पी आर, ओके, यहाँ पर ये पी आर, ठीक है। तो एस आर की वैल्यू हमें दिया है, कितना दिया है, सिक्स दिया है, तो हम लोग सिक्स लिख लेंगे। हाफ पी आर हमें निकालना है तो वो वैसे ही रखेंगे, लेकिन मुझे पी आर चाहिए तो मैं पी आर को वैसे ही रखूँगी और सिक्स को साइड में लेके जाऊँ, टू को साइड में लेके जाऊँगी, तो इस साइड में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन होकर ट्वेल्व आंसर आ जाएगा। तो इसका मतलब पी आर का आंसर कितना आ गया आपका, ट्वेल्व। मतलब यहाँ पर हाइपोटेनियस कितनी मिल गई आपको, ट्वेल्व मिल गई। तो आप लोग अभी इससे भी मतलब कौन से दो यहाँ पर फॉर्मूला लगा सकते हो। एक तो सिक्सटी के सामने वाली साइड ले सकते हो हाइपोटेनियस के root root three by two times, या आप लोग यहाँ पर आपका हाइपोटेनियस थ्योरम खुद लगा सकते हो, ठीक है। ये हाइपोटेनियस का square is equals to this side square plus this side square. फिर जो साइड हमें निकालनी है वो हम लोग माइनस साइड में लेके आएंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमारा आंसर मिल जाएगा। लेकिन उससे भी दूसरा हमारा तरीका जो है वो क्या है, सिक्सटी के सामने वाली जो साइड होती है वो कितनी होती है, वो आपकी मिल जाती है आपको रूट थ्री बाई टू, बराबर है रूट थ्री बाई टू। तो हम लोग दोनों मेथड से कर सकते हैं, लेकिन अभी मैं एक ही मेथड से बता रही हूँ। Side side opposite to sixty degree is equals to, यहाँ पर is equals to root three by two, कितना होता है, रूट थ्री बाई टू ही होता है इंटू हाइपोटेनियस, ओके। तो हाँ, थर्टी सिक्सटी, सिक्सटी के सामने वाली एस पी क्या है, S P, S P is equals to root three by two cross hypotenuse. Hypotenuse क्या है हमारी, अभी निकाली ट्वेल्व, बराबर है ट्वेल्व। यहाँ पर ये कट हो जाएगा सिक्स, तो एस पी की वैल्यू कितनी मिल गई, एस पी कितनी मिल गई, सिक्स रूट थ्री, बराबर है। कितना आंसर मिल गया, सिक्स रूट थ्री। तो ये हो गए हमारी दो वैल्यूज जो हमें निकालनी थी, एस पी बोलो या पी एस बोलो और इधर पी आर बोलो या आर पी बोलो, ठीक है, एक ही है। तो यहाँ पर हमारी दोनों वैल्यूज मिल गई। तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर क्या हो गया, फोर्थ भी खत्म हो गया। अभी फिर देखते हैं जहाँ पर सिर्फ आपको फिलिंग द ब्लैंक्स फिल करनी है, फिलिंग द ब्लैंक्स नहीं है, फिलिंग द बॉक्स है, ठीक है। बॉक्स आपको मेथड दिया है, सिर्फ बॉक्स में फिल करना है। देखो क्या करेंगे, यहाँ पर आपको एक ट्रायंगल दिया है, जहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा ये दो साइड सेम है, क्यों यहाँ पर दे देखो कॉन्ग्रुएंट की साइन दिया है, तो इसका मतलब वो साइड सेम है। और यहाँ पर एक और प्रॉपर्टी लगती है कि अगर दो साइड के साइड सेम है तो उनके सामने वाले जो एंगल होते हैं, मतलब इसके इससे रिलेटेड ये वाला एंगल और इस लाइन से रिलेटेड ये वाला एंगल, दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। ये दोनों क्या होते हैं, सेम होते हैं। और हमें एक सेम एंगल वाली प्रॉपर्टी पता है फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव नाइन्टी। इसके हिसाब से ये जो 45 के सामने वाली साइड होती है वो क्या होती है, one by root two hypotenuse. अभी तक हम लोगों ने थर्टी सिक्सटी नाइन्टी के अप, अ, मतलब प्रॉब्लम पढ़े, अभी हम लोग क्या करेंगे, 45 वाला पढ़ेंगे। तो इसमें क्या होता है, देखो finding A B and B C, A B भी निकालना है, बी सी भी निकालना है, ठीक है। तो ए बी और बी सी वो क्या है, सी हम लोग यहाँ पर लिखते लिख सकते हैं side opposite to congruent angle, ठीक है। यहाँ पर आप लोग लिख सकते हो साइड अपोजिट टू, मैं यहाँ पर शॉर्ट फॉर्म लिख रही हूँ, side opposite to congruent angle, ठीक है। अगर ये नहीं समझ में आ रहा होगा तो मैं यहाँ पर शॉर्ट में लिख सकती हूँ, जस्ट वन मिनट।
तो ये देखो, अगर मैंने यहाँ पर हमारा जो आंसर था उसको मैं लिखने के जगह यहाँ पर मैंने क्या किया है, इसको टाइप कर दिया है, side opposite to congruent angle. तो ये आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट इस फर्स्ट फिलिंग द बॉक्स, मतलब जो फर्स्ट आपका आंसर होगा वो ये होगा। उसके बाद एंगल बी ए सी, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा बी ए सी, ये देखो यहाँ पर क्या बोला है, बी ए सी, ये कितना है ये हमें बताना है। तो ये कितना होना चाहिए, 45 होना चाहिए। क्यों होना चाहिए, यहाँ पर 45 होगा तो यह तो यहाँ पर आंसर क्या होना चाहिए, यहाँ पर हमारा आंसर होना चाहिए 45, 45 डिग्री। क्यों ऐसा 45 डिग्री होना चाहिए, ये देखो बच्चों, यहाँ पर ये इतना 90 दिया है, हमें पता है टोटल कितना होता है, 180 होता है। ये दोनों हमें पता नहीं, तो हम लोग यहाँ पर ये एक्स एक्स कंसिडर कर सकते हैं, बराबर है। तो यहाँ पर हमें पूरा ट्रायंगल की एडिशन कितनी है, 180, उसमें से हमें 90 दिया है तो हम लोग इसमें से 90 माइनस कर लेंगे तो 90 बचेगा। तो दो एक्स मतलब x x two x is equals to ninety हो जाएगा। तो एक एक्स इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, हो जाएगा 90 डिवाइड बाय टू मतलब 45। तो एक एंगल कितना हो जाएगा, 45 डिग्री का। समझ में आया क्या आप लोगों को ये? ठीक है, इतना ठीक है। फिर आगे देखो, A B is equals to B C, हम लोगों की प्रॉपर्टी है बाय थर्टी सिक्सटी नाइन्टी हम लोग क्या कर सकते हैं, 45 के सामने वाली जो लाइन है वो क्या होती है, वन बाय रूट टू, बराबर है। तो यहाँ पर भी वन बाय रूट टू आ जाएगा। फिर यहाँ पर ये रूट टू और रूट एट, तो ये क्या हो जाएगा, रूट टू फोर, बराबर है। क्या होता है ये देखो, अगर यहाँ यहाँ पर क्या मिलेगा मुझे, one by root two into root eight है, तो यहाँ पर वन इंटू रूट एट ऐसे होता है। फिर हम लोग इनका कॉमन कर लेंगे ऐसे, ठीक है, ऐसे यहाँ पर टू है, ओके, इनका रूट कॉमन कर लिया। फिर अगर मैंने टू से ऊपर एट में डिवाइड किया तो टू फोर ज़ा एट हो जाएगा, तो फिर अंडर रूट फोर आ गया। तो आपको तो पता होगा कि हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हम लोग लिखते हैं हमारा फोर को, फोर हमारा रूट है टू का, तो मतलब आंसर क्या आ जाएगा लास्ट में टू। लेकिन यहाँ पर टू रूट टू कैसे आ, आ गया, यहाँ पर ये हम लोगों ने क्या किया, इसको ऐसे हम लोगों ने वन बाय रूट टू को लिखा, यहाँ पर भी वन बाय रूट टू आ जाएगा। ओके, एट को हम लोगों ने इस फॉर्म में लिखा, एट को हम लोगों ने टू रूट टू के फॉर्म में लिखा, फिर root two root two cancel हो गए और यहाँ पर आंसर में क्या बचा, टू। तो आपको या ये समझ में आ गया, first filling the blanks, then ये फोर्टी फाइव वाले second, one by root two, one by root two, one by root two, ये तीनों बॉक्स में वन बाय रूट टू आएगा और लास्ट में आंसर हमारा आ जाएगा टू। तो ये हमारा हो गया फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन भी। अभी सिक्स देख ले, सिक्स भी इजी है। सिक्स जैसे सिक्स है वैसे ही आपका आगे का एट नंबर का भी प्रॉब्लम है, लेकिन हम लोग इस लेक्चर में सिर्फ सिक्स नंबर का प्रॉब्लम देखेंगे। क्या क्या है आपका प्रॉब्लम सिक्स नंबर का? देखो, find the side and perimeter of a square. क्या बोला है? साइड और perimeter of a square. Square कैसे होता है? ऐसे, जिसकी चारों बाजुएं क्या होती है? सेम होती है, और ईच एंगल इज 90 डिग्री। सारे एंगल क्या होते हैं? 90 डिग्री होते हैं। तो हमें इसकी पर्टिकुलर ये एक साइड निकालनी है सबसे पहले, अगर ये ए है तो ए, और उसके बाद ये चारों साइड का एडिशन करना है जहाँ पर हम लोग पेरीमीटर निकालते हैं, ठीक है। और इसकी डायगोनल, ये जो डायगोनल दिया है वो 10 दिया है। तो अभी हम लोग को क्या करना है? फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे देखते हैं। सबसे पहले तो हमें एक क्या करना है? स्क्वायर कंसिडर करना है। स्क्वायर कंसिडर करते हैं। देखो निकल गया हमारा स्क्वायर। तो अगर मैंने इसको नाम दे दिया A B C D, A B C D, ठीक है, ये हमारी डायगोनल हो गई। अगर तो ये हमें कितना दिया है? 10 दिया है, 10 सेंटीमीटर। ये चारों साइड क्या होती है? सेम होती है। और ये क्या होता है एंगल? 90, 90, ये भी 90 और ये भी 90, बराबर है। ये 90 90 हो गए। उसके साथ अगर ये हमारा एंगल ए ऐसे है पूरा, ये 90 है, लेकिन मैंने इसमें से डायगोनल निकाल दी तो ये क्या हो जाएगा? ये 45 हो जाएगा, ये भी 45 हो जाएगा। मतलब अगर मैंने ये एक ट्रायंगल देखा, मतलब इतना ही देखा ए बी सी, देखो यहाँ पर भी एक 45 मिल जाएगा और यहाँ पर 90 मिल जाएगा। फिर यहाँ पर मैं प्रॉपर्टी लगा सकती हूँ 45 45 90। तो हम लोग क्या करेंगे फिर ए बी सी इतना ही ट्रायंगल कंसिडर करेंगे, बराबर है। तो ये होता है हमारा, देखो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे साइड और पेरीमीटर आपको निकालना है, तो आप लोग वो क्या करेंगे, फाइंड में लिख लेंगे। तो यहाँ पर मैं लिखूंगी let us consider square, let us consider square A B C D. Okay, A B C D हम लोगों ने क्या किया, स्क्वायर कंसिडर किया, जिसमें हमें diagonal, diagonal A C is equals to 10 centimetre, ये हमें क्या दिया है, गिवन दिया है। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं गिवन। इतना समझ गए। फिर आगे हम लोग क्या लिखेंगे, in triangle A B C, in triangle A B C angle A B C is equals to 90 degree. Okay, और यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं therefore angle B A C is equals to angle A C B is equals to 45 degree. ये कैसे आया पता चला ना, हम लोगों के सारे एंगल 90 डिग्री है, लेकिन बीच में डायगोनल जाने के वजह से ड्यू टू हम लोग यहाँ पर रीज़न लिख सकते हैं ड्यू टू डायगोनल।
Okay, ये आप लोग लिख भी सकते हो और इसको नहीं भी लिखा तब भी मार्क्स नहीं कटेंगे आपके। बा-, बाद में लिखेंगे by property of, by property of 45 45 90, okay, 45 45 90। हम लोग क्या बोल सकते हैं, ए बी जो साइड है आप लोगों को दिखाई दे रहे हो कि ए बी ये क्या है, इस 45 के सामने है और ये जो बी सी है वो इस 45 के सामने है, बराबर है। तो दोनों के सामने एक ही है, तो ए बी और बी सी दोनों एक साथ मिल जाएंगे और अगर एक भी साइड मिल गई तभी हमारे चारों साइड क्या है, इक्वल है। तो हम लोग लिखेंगे A B is equals to B C, मतलब एक ही ट्रायंगल की हम लोग दो साइड ले रहे हैं, ठीक है। तो वो क्या होती है, one by root two times of hypotenuse. और यहाँ पर हम लोगों की इस ट्रायंगल में क्या है, ये हम लोगों ने ट्रायंगल कौन सा कंसिडर किया है, ये वाला। तो इस ट्रायंगल में कौन सी हाइपोटेनियस है, ए सी, ठीक है, ए सी। तो हम लोग लिखेंगे A B, A B is equals to B C, A B is equals to B C is equals to one by root two into हमारे हाइपोटेनियस है, अ, डायगोनल, तो डा-, हम लोग लिख सकते हैं 10। तो हम लोग 10 को अगर हम लोग डिवाइड करते हैं, अगर हम लोग 10 को डिवाइड कर देते हैं तो कैसे होगा, ये देखो हम लोग 5 इसे लिख सकते हैं one by root two into five into two, बराबर है। तो इस 2 को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, one by root two, five तो वैसे ही रखो, इस, अ, 2 को कैसे लिख सकते हैं, root two into root two लिख सकते हैं। तो ये root two root two cancel हो जाएगा, तो बचा क्या, फाइव रूट टू सेंटीमीटर, बराबर है। तो ए बी बी सी कितना मिल गया, five root two centimetre. So therefore sides A B B C C D A D, ये कितना मिल गया हमें, फाइव रूट टू सेंटीमीटर मिल गया। तो वैसे ही पेरीमीटर, अभी लास्ट आपका साइड तो मिल गया, अभी हम लोग लिखा, लिखेंगे पेरीमीटर। पेरीमीटर कुछ नहीं, ये जो हम, हम लोगों ने अभी अभी साइड निकाले इनके एडिशन करना है हमें। Perimeter is equals to A B plus B C plus A C plus क्या है ए डी, सॉरी यहाँ पर ये है बी सी प्लस ये सी डी हो जाएगा, यहाँ पर C D, C D is equals to A D. हम लोगों ने पर्टिकुलरली एक की वैल्यू कितनी निकाली, फाइव रूट टू एक साइड की, वैसे ही five root two plus five root two plus five root two, इसमें से हम लोग क्या कर लेंगे, अ, हमारे रूट टू को कॉमन निकाल लेंगे। तो यहाँ पर क्या बचेगा, फाइव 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 फाइव, और बाहर हम लोगों ने कितना निकाला, रूट टू कॉमन निकाला, तो ये क्या मिल गया, twenty root two. So therefore perimeter Perimeter of A B C D is equals to twenty root two centimetre. तो ये हो गया हमारा पेरीमीटर। यहाँ पर हम लोगों ने उसकी साइड निकाली, ठीक है। तो ये हमारा कौन था, कौन सा क्वेश्चन हो गया, सिक्स नंबर का क्वेश्चन हो गया। और हम लोगों के पास कितने टोटल क्वेश्चन है, टेन है। तो हम लोग अभी सिक्स हो गए हमारे ख़त्म। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग सेवन एट नाइन टेन ये क्वेश्चन कवर करेंगे, जिसमें सेवन भी इजी है, एट तो बिल्कुल सिक्स जैसे ही है, आप लोग भी कर सकते हो। अगर आप लोगों ने किया होगा एट नंबर का क्वेश्चन तो आप लोग इसके आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि डायगोनल हमारे कितनी फाइंड हुई। ओके, तो चलो एट आपके लिए होमवर्क है, करके देखो, नहीं तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में देने ही वाली हूँ, सिखाने ही वाली हूँ। उसके बाद नाइन्थ और टेंथ ये थोड़ा से बड़े क्वेश्चन है, तो वो भी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। अगर अभी आपको कुछ भी डाउट हुआ या कुछ भी आपको समझ में नहीं आया तो आप लोग उसके लिए कमेंट कर सकते हो। आपको पसंद आया होगा तो लाइक करो, अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करो, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलो अभी मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।